सीर गोवर्दनपूर में कई विकास कारियों का लुकारपन और चिलान्यास करने का मुझे आउसर मिला था वहां मुझे जालंदर और प्रण्जाब के सद्दानों को नमन करने का सवभाग ये मिला था साथियों देश में पांच चरणों का चुनाव हो चुका है छट्थे चरण का चुनाव भी कल होने जा रहा है उसका भी प्रचार थम चुका है जो लोग कल तक बीजेपी के खिलाब गुबारा फुला रहे थे उनका गुबारा भी फूट चुका है अब कॉंग्रेस और हिंडी गड़बंदन वालों को कोई वोट देना नहीं चाहता आप अगर जाल अंदर में चौक में खड़े रहिए सो लोगों को पूछिए किस की सरकार बनेगी किस की सरकार बनेगी आप जलन तर के चौक में जा करके पूछिए सौ में से नब्बे लोग कहेंगे कि मोदी की सरकार फिर से बनेगी जब ये पक्का है इश्वर रुपी जनता जनारदन ने फिर एक बार मोदी सरकार मनाना ताय कर लिया है तो कौन ऐसी गलती करेगा कि जो किसी और को वोट दे क्या कोई कोई अपना वोट बरबास करना चाहेगा क्या कोई चाहेगा कि उसका वोट खराब हो हर कोई चाहेगा न कि मैं वोट सरकार बनाने के लिए देता हूँ और इसलिए इस बार जब चारों तरफ ये पक्का हो चुका है कश्मीर से कन्या कुमारी गुजराच से ले करके कोहिमा तक जब ये पक्का हो चुका है कि फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों पिछले दस साल में पहली बार देश ने एक नया दोर देखा है कॉंग्रिस की समय में नई नई समस्याएं पैदा होती थी मोदी ने पहली बार समस्याओं के हल निकाले हैं कॉंग्रिस के समय में गरीबी का संकट गहराता जा रहा था मोदी के समय में आज 25 करोर लोग गरीबी से बहार आये हैं कॉंग्रिस के दोर में अर्थ व्यवस्ता संकट में थी आज पहली बार भारत विश्व की पांच भी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता है पहले देश में आतंगबाद का खत्रा बढ़ता जा रहा था आज मोदी सरकार ने देश में आतंगबाद की कमर तोड़ कर रख दी है पहले पाकिस्तान की हिम्मत बढ़ती जा रही थी मोदी ने जब से गर्वे गुशकर मारा तब से पाकिस्तान भी कुछ भी करने से पहले सो बार जोटता है पाकिस्तान को पता है लेने के देने पड़ जाएंगे आज देश भी समझ रहा है जब तक कॉंग्रेस है समस्याएं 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 यही उसका सिल्चिला है जहां कॉंग्रेस है वहां समस्याएं है और जहां बीजेपी है वहां समाधान है आर इसलिए पूरा देश एक स्वर्थ से कह रहा है देश ने नारा बुलन किया है चार जून चार जून चार जून साथियों पंजाब हमारे भारत की पहचान है यह हमारे गुरुआं की पवित्र भूमी है लेकिन कॉंग्रेस ने पंजाब को कभी भी जमीन के टुकडे से ज़्यादा माना नहीं कॉंग्रेस ने सन सहितालिस में अपने परिवार को सत्ता दिलाने के लिए पंजाब को बाट दिया हमारा करतारपुर साइब देश की सीमा के ठीक भगल में लेकिन कॉंग्रेस ने उसे पाकिस्तान को सौप दिया था जिसे गुरु नानक देव में आस्था होगी क्या वो कभी भी ऐसा कर सकता है क्या इकत्तर की जंग में भारत ने पाकिस्तान के नब्प्य हजार से जादा जवान बंदग बनाये थे अरे उन बंदगों को रिहा करने के बदले ही करतारपूर सहब मांग लेते लेकिन एक परिवार की बहावाई और एक वोट बैंक को खुश करने के लिए कॉंग्रेस ने वो भी नहीं किया साथियों ये भाजपा सरकार है जिसने आपकी भावनाओं की परवाग की हमारी सरकार ने करतारपूर कोरिडोर बनवाया हमने दर्शन करने शीष नवाने के लिए रास्ता खोरा पहले स्री हर्मिंदर साहिब में विदेशों से चंदे पर रोक थी वो रोक मोदी ने हटाई हमारी सरकार ने गुरुओं के प्रकास परव को पूरी स्रद्धा से देश विदेश में मनाया भाई और भेनों तुष्टी करन के खेल में डुबी कॉंग्रेस ये काम नहीं करती थी कॉंग्रेस की प्राश्विक्ता उसका बोट बैंक है कॉंग्रेस ने अपने चहेते इतिहास कारों से जो इतिहास की किताबे लिखवाई उसमें दो परिवारों का जिक्र रहा एक अपने परिवार का और दूसरा मुगल परिवारों का नतीजा ये हुआ कि देश की कितनी पेडियां हमारे साहिब जादों के बलिजान से सही से परिश्चित नहीं हो पाई कॉंग्रेस को लगता था कि साहिब जादों की बात करेंगे तो वोट बैंक नाराज हो सकता है इत्यास के हर आहम पड़ाव पर कॉंग्रेस ने अपने वोट बैंक की कर्तुतों को छिपाया पंजाब ने इतनी बड़ी विभाजन की तादी जली लेकिन इसे भी हमारे बच्चों को गहराई से नहीं पढ़ाया गया कॉंग्रेस को लगा कि उसके पाप सामने आ जाएंगे उसके वोट बैंक को अच्छा नहीं लगेगा साथियों ये बीजेपी है जो सीना ठोक कर बिरासत पर गर्व की बात करती है हमने साहिब जादो की स्पृति में 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस बनाने की शुरुवात की हमने 14 अगस को विभाजन विभीशिका दिवस मनाने की शुरुवात की हमने आजादि कामरुच्चों मनाया तो ऐसे हर पड़ाव को नई पीड़ी तक पहुचाया साथियों वीभाजन में जो हमारे हिंदू सिख भाई बैन उदर छुट गए वो भी हमारे अपने ही है बीजेपी एंडिये सरकार ने उन्हें भारत में नागरिक्ता देने के लिए सीए एक कानून बनाया लेकिन कॉंग्रेस को उससे भी परेशानी हो गई कॉंग्रेस कह रही है वो सत्ता में आएगी तो सीए एक कानून रद कर देगी वीभाजन के पिरित हमारे हिंदू भाई बैन हमारे सिख भाई बैनों को नागरिक्ता नहीं मिलने देंगे साथियों हमारा पंजाब देश का सिमावर्ति राज्य है हमेशे दोबारा से संकट में नहीं जाने देना है कॉंग्रेस ने दसकों तक जो पाप यहां किये थे अब जाडू पार्टी कॉंग्रेस की उसी विश्बेल को खाज पानी दे रही है आप याद करिये इन्होंने क्या वादे किये थे इन्होंने कहा था दो महिने में नशे का कारोबार बंद करेगे कहा था गए नहीं कहा था उन्होंने वादा किया था गए नहीं किया था लेकिन आज ड्रक्स डिलरों को पंजाब में फ्री लाइसंस मिला हुआ है परिवार के परिवार बरबाद हो रहे हैं पंजाब के लोग भी समझ गए हैं जाडू पार्टी वाले ये तो खोद नसे के होलसेल व्यापारी है जिनों ने इतना बड़ा शराब गोटाला किया हो वो पंजाब में डख्स की काली कमाई में डूपकी कैसे नहीं लगाएंगे साथियों जाडू पार्टी ने कॉंग्रेस से आपातकाल का पार्ट भी अच्छे से सीख लिया ये कॉंग्रेस की फोटो काफी पार्टी जो मिडिया हाउस इनकी दमकी के आगे जुक नहीं रहा उस पर ये मुकदमे करवा रहे हैं यही इनकी असलियत है और मैं हमारे प्रदेश अध्यक जी का अपिनंदन करता हूँ उन्होंने बिड़ा उठाया है कि भार्टी जनता पार्टी फिड़ेम अप्रेस के खिलाब ये जाडू वालों की कोई बेमानी नहीं चलने देगी भायों बेनों पंजाम में बरबादी के फ़साल ये कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दोनों की साजी खेती है यहां ये लोग एक दूसरे को गाली देते हैं दिल्ली में दोनों गलबईया करते हैं इसलिए किसी एक को भी वोट देना यानि पंजाब के खिलाब वोट देना साथियों बीजेपी के लिए पंजाब हमारी आस्था है पंजाब की प्रगती ये मोदी की गारंटी है हमारा जाल अंधर स्पोर्थ इंडस्टी का इतना बड़ा सेंटर रहा है पाइप फिटिंग और हैंट टूल इंडस्टी का इतना बड़ा आधार रहा है लेकिन इंडी गरबंदन वालों के कारान या उद्ध्योग भी परिशाणी में है हमारा संकल्प है पंजाब में इंडस्टी को बड़ावा मिले हमारे पंजाब के द्ध्योजाओं को पींड में ही काम मिले इसके लिए हम विकास कहने को काम कर रहे हमारी सरकार में आदमपूर में ऐरपोर्ट बना है यहाँ फ्लाइट की संख्या पड़े हम इसके लिए काम करेंगे आज जालंदर को बंदे भारत ट्रेन भी मिली है जालंदर और फिल और रेल्वे स्टेशनों का विकास हो रहा है कट्रा अमरुसर नई दिल्ली नेशनल हाइवे से पूरे छेत्र में कनेक्टिविटी बैतर हो रही है अगले पांच साल में इविकास और गति पकड़ेगा ये मोदी की गारंटी है साथियों मोदी के तीसरे कारकाल में देश नई उचाईयों को छुएगा और एक वाइदा मैं पंजाब के बुजुर्गों से करना चाहता हूँ यहां सत्तर साल से अधिक उम्र के जितने भी हमारे सीनियर सिटीजन्स है हमारे परिवार के बुजुर्ग माता पिता दादा दादे नाना नानी जो भी है अब सत्तर साल के आयू होने के बाद कोई न कोई बिमारी तो आती ही है और जो बेटे बेटी मेहनत करके कमाई करते हैं उनके तरब सामने अनेक जिम्मेवारिया होती है एक तो रोज मरना की जिन्दिकी का गुजारा करना बच्चों की आशा पेच्छाओं को आगे बढ़ाना और बुजुर्गों की जिन्ता करना और उसमें भी अगर कोई बिमारी आ गई तो जो बेटे बेटी कमा रहे हैं उन पर बहुज बोज पढ़ जाता है बच्चों के लिए करने वाले काम रुख जाते हैं और इसलिए मोदी ने तै किया है अब आपको ये चिन्ता नहीं करनी है सत्तर साल से उपर के आपके परिवार जनों के बिमारी में इलाज का खर्चा ये मोदी करेगा ये मोदी की गारंटी है बायो बैनो पंजाब में बीजेपी की जीत पंजाब के विकास की गारंटी बनेगी मेरा अगरह है जालंदर से हमारे साथी सुशिल कुमार रिंकु जी लुदियाना से मेरे मित्रा रवनिच सी बिट्टु जी फिरोजपुर से राना गुर्मिच सी सोडी जी और खडूर साहिब से मंजीत सी मन्ना जी इन्हें भारी बहुमत से विजयी बनाए उनको आप जब वोड देंगे कमल के निशान पर बटन दबाएंगे वो वोड सीधा सीधा मोदी के खाते में जाने वाला है और इसलिए मेरा आपसे आगर है गर्मी कितनी ही क्यों न हो हमें मतदान के रेकॉर्ड तोड़े चाहिए तोड़ेंगे जादा से जादा मतदान होगा हमें चुनाव जीतने के लिए भी सब पोलिंग बूद जीतने है क्या पॉलिंग भुछ जितेंगे? सभी पॉलिंग भुछ जितेंगे? मेरे चाथ बोलिये भारत माता की? भारत माता की? बाद बाद धन्यवाद बोले सो निहाद